हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने all time classes Saharanpur channel पर। दोस्तों मैं SANJEEV TOMAR एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं और आप सभी के लिए चाल समय दूरी यानी speed time and distance की एक स्पेशल क्लास लेकर आया हूं। आज की जो क्लास है ये <clears throat> काफ़ी मज़ेदार होने वाली है और ये लेक्चर वन होने वाला है। ये क्योंकि उन बच्चों के लिए ज़्यादा अच्छा है जो पहले से प्रिपेयर हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, काफ़ी टाइम से तैयारी कर रहे हैं, तो वे इस क्लास के ज़्यादा इंतज़ार में होंगे। तो दोस्तों आज की इस क्लास की खास बात यह है, आज आपको कुछ भी बेसिक नहीं बताया जाएगा। अगर आपका बेसिक कमज़ोर है दोस्तों प्लीज़ इसकी तो हमने बेसिक क्लास बनाई है, उन बेसिक क्लास को पहले देख लीजिए। जब अगर वो आपकी बेसिक क्लास ठीक हो जाएगी हमें फिर कोई ऐतराज़ नहीं होगा। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, तो प्लीज़ आप बेसिक क्लास देख लीजिए और उसके बाद अगर आप ये क्लास देखोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है ना। ये तब है कंडीशन अगर आप दोस्तों पहले से प्रिपेयर यानी प्रिपरेशन नहीं कर रहे हो। अगर आप कर रहे हो तो वेल एंड गुड है, फिर आपको कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। तो दोस्तों आप कुछ तो हमारे दोस्त ये सोच रहे हैं हमारे साथ जुड़े हुए कि सर यहाँ पे तो लिखा हुआ है तीन और यहाँ पे लिखा है वन, ये क्या सिस्टम है, कहीं आपने गलती से तो किया नहीं? ऐसा नहीं है दोस्तों, हमारी क्लास जो है, क्लास का फॉर्मेट कुछ इस तरीके से है किया है हमने। एक तो क्लास की है हमने बेसिक में डिवाइड, ठीक है, और एक की है लेक्चर के अंदर। तो लेक्चर की अगर बेसिक की बात की जाए तो बेसिक इसकी दो क्लास हो चुकी हैं और लेक्चर इसका ये फर्स्ट है, तो इसलिए ये आपको ऐसा लग रहा है, ठीक है ना। तो ये वरना दोस्तों सही है बिल्कुल। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के विचार से। आज का विचार क्या है? आपकी ताकत आपकी कमजोरियों में से ही आएगी। यानी कहने का मतलब है दोस्तों, आपको अपने आप को पहचानना होगा, तभी ज़्यादा आप मजबूत हो सकते हो। मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि आपको अपने आप को खुद को पहचानना होगा। खुद को पहचानने से मेरा मतलब समझ रहे हैं ना मैं क्या कहना चाह रहा? मतलब कि आपको देखना होगा आपका वीकनेस क्या है, वीक पॉइंट क्या है, कौन सा क्वेश्चन आपसे एग्जाम में सोल्व नहीं कर पाते, क्या टॉपिक है जो आपकी ज़्यादा मुसीबत की बात है। तो जब आप उन कमजोरियों को खुद परख लोगे और उस पर काम करोगे तो दोस्तों मैं आपको यकीन कर दिलाता हूँ फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
उसके बाद आप इस तरह से निखरते चले जाओगे दोस्तों, यानी जैसे कि आप में कभी कमियां थी ही नहीं। तो ये सारा करना क्या होगा, सबसे पहली बात है आपको आप अपनी ताकत अगर पहचाननी है तो खुद की कमजोरियों पर ध्यान दीजिए, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि मजबूती वहीं से मिलेगी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं फिर आज की इसी विचारधारा के साथ हम अपनी क्लास शुरुआत करते हैं, ठीक है ना। चलिए दोस्तों, तो ये चार्ट दिया गया, इस चार्ट के थ्रू बताया ये जा रहा है आपको कि जितने डिपार्टमेंट दिखाए गए हैं इन सभी डिपार्टमेंट के अंदर, ठीक है, ये चैप्टर आपको मिलेगा। तो ठीक है ना, जो भी आपका डिपार्टमेंट है वो अच्छे से देख लीजिए। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं। यहाँ पर ये फर्स्ट क्वेश्चन है। एक व्यक्ति नौ घंटे में एक निश्चित यात्रा पूरी करता है। कितने में करता है? नौ घंटे में। पहला अर्धांश वह चार किलोमीटर प्रति घंटा से और द्वितीय अर्धांश पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की दर से यात्रा पूरी की। उसके द्वारा चली गई दूरी कितनी है? तो दूरी बराबर क्या होता है? चाल गुना समय। तो पहले आपको दी गई दो चाल, इन दो चाल से सबसे पहली बात तो आपका ये रहेगा आपका ध्येय कि इन दोनों चाल से एक चाल बना दीजिए। तो बीस बटे इन्हें घटा दिया वन, <clears throat> तो दूरी बराबर क्या रहा? दूरी बराबर ये, तो दूरी बराबर क्या था? ये तो चाल गुना समय, समय कितना है? नौ। तो ठीक है, तो यहाँ पर ये मिला। तो अगर आप इसे सोल्व कर दोगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे, ध्यान दीजिए एक मिनट, अगर बराबर दूरी है दोस्तों, अगर बराबर दूरी की बात है तो चाल आपको ऐड करनी होगी। क्या करनी होगी? ऐड, ठीक है। तो 20 किलोमीटर एक साइड से चली तो दूसरी साइड से कितनी होगी? दोनों साइड से तो 40 किलोमीटर। टोटल डिस्टेंस कितनी होगी? 40 किलोमीटर। तो ये आपका आंसर रहा, ठीक है। अच्छा, एक मोटर गाड़ी अमुक यात्रा को नौ आठ घंटे में पूरा करती है। वह आधी दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटा और शेष दूरी शेष दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की दर से तय करती है। यात्रा की दूरी ज्ञात कीजिए। तो इसी तरह से करना है ये भी, 40 और 60, यहाँ पे कितना रहा 120, ये कितना रहा आपका 3 और ये 2, तो 120 बटे पाँच, ठीक है, 8 घंटे। अच्छा, दो की और मल्टीप्लाई कर दीजिए, वो इसलिए दो की कि कंप्लीट डिस्टेंस हो जाएगी दोस्तों ये। तो और दूरी बराबर हमने क्या किया, चाल गुना समय। यहाँ पर हुआ कितना, दो, तो यहाँ पे अब एक और मल्टीप्लाई कर दे, चौबीस दूनी अड़तालीस गुना आठ, जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो चौंसठ, बत्तीस और तीन कितना रहा, छः, सॉरी ये रहा तीन सौ चौरासी, ये आपका आंसर रहा, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन करना, एक व्यक्ति तीन समान दूरियों को क्रम से तीन किलोमीटर प्रति घंटा, चार किलोमीटर प्रति घंटा, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा में तय करता है, कुल सैंतालीस मिनट में तय कर लेता है, तो कुल दूरी क्या है। अब अलग अलग चाल है, तीन चार पाँच, तो एलसीएम क्या रहा साठ, यहाँ पे कितना हुआ बीस, और यहाँ पे कितना रहा पंद्रह, ठीक है, और यहाँ पे बारह। तो तीन की मल्टीप्लाई करनी क्योंकि समान दूरी थी, ये कितना था साठ, और यहाँ पर टोटल रखना होगा आपको सत्ताईस और सैंतालीस, है ना। एक काम और करना होगा, सैंतालीस मिनट था यहाँ पे, ये रहा सैंतालीस, इसे साठ से डिवाइड कर दीजिए, क्यों, क्योंकि ये भी घंटे में कन्वर्ट हो जाएगी, साठ से साठ और इससे इस, और कितना हो गया तीन किलोमीटर। कोई प्रॉब्लम आपको, ठीक है ना। तो ये रहा आपका आंसर। तो ए और बी एक ही समय में क्रम से 40 किलोमीटर प्रति घंटे, 50 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलना आरंभ कर देते हैं। यदि यात्रा पूरी करने में ए को बी से 15 मिनट अधिक समय लगे हों तो यात्रा की कुल दूरी कितने समय में तय होगी। ये कितनी थी चालीस थी, ये कितनी थी पचास, ठीक है, ये कितना रहा दो सौ, यहाँ पे कितना था पाँच और यहाँ पर था चार, तो ये दो गुना दो सौ और बटे कितना रहा दोस्तों नौ और पंद्रह बटे साठ, पंद्रह चौक साठ, और चार से से आपने काट दिया तो चार पंजे बीस सौ, ठीक है ना। एक मिनट दोस्तों, यहाँ पे अधिक लगे, अगर अधिक लगते तो बटे में डिफरेंस लेना होगा आपको, ठीक है ना। यहाँ पे क्या कहा गया, इसमें थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ये कहा गया अधिक, ठीक है ना। अधिक की अगर बात आती है तो डिफरेंस लेना होगा आपको यहाँ पे। तो यहाँ पे लिया हमने क्या डिफरेंस, और डिफरेंस कितना है, इसका डिफरेंस लेते हैं दोस्तों इनका एक, तो कितना रहा ये तो अगर दोस्तों ये इस तरह से एक और फिर आपको याद रखना होगा, यहाँ पे जो वैल्यू दी गई है ना, इसे ख़त्म करना होगा आपको, क्योंकि अब कुल दूरी के लिए वो होता है इक्वल दूरी के लिए, ठीक है ना, इक्वल दूरी हो और आपका, ठीक है ना, तब तय करता हो और टाइम का कोई डिफरेंस ना हो, टोटल टाइम में कन्वर्ट यानी कवर करता हो। तो यहाँ पे बच जाएगा आपका ओनली दूरी रह जाएगी पचास किलोमीटर। डिस्टेंस कितनी मिली, पचास किलोमीटर आपका आंसर रहा। यहाँ पर देखिए क्या है क्वेश्चन के अंदर, एक सिपाही किसी चोर के पीछे जाता है जो सौ मीटर दूर है। कितनी दूर है? जो सौ मीटर दूर है, ठीक है, जो सौ मीटर दूर है। यदि सिपाही आठ मिनट में एक किलोमीटर भागे और चोर दस मिनट में एक किलोमीटर, तो चोर को पकड़ने जाने से पहले उसके द्वारा तय की गई दूरी कितनी है? कितनी है? सौ मीटर डिस्टेंस। और अगर यहाँ पे, यहाँ पे हो आपका सिपाही, तो वो क्या करता है, एक किलोमीटर आठ मिनट में, किलोमीटर प्रति मिनट। और ये कितना है, ये है एक किलोमीटर प्रति दस। तो करना क्या होगा, उसके द्वारा तय की गई दूरी, तो पहले उसके द्वारा तय की गई दूरी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। सबसे पहली बात तो यह है, दूरी तो निकाल लोगे आप। सबसे पहली बात आपकी यह है कि आपको निकालना कितने समय में उसे पकड़ सकते हो, ठीक है ना। अगर समय की बात आई तो सौ तो है डिस्टेंस, कितना है, सौ है डिस्टेंस। तो यहाँ पे अगर देख लीजिए एक हज़ार बटे आठ, और यहाँ पे कितना हुआ एक हज़ार बटे, ठीक है, दोनों सेम डायरेक्शन में इसलिए घटा दिया आपने। एक हज़ार कॉमन लेने के बाद यहाँ पे बचा क्या, सौ बटे यहाँ पे एक हज़ार, तो कितना मिला ये दस माइनस के आठ और बटे कितना रहा अस्सी, तो यहाँ पे बचा दो, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तो ये जीरो से ये भी जीरो कैंसिल, तो यहाँ पे कितना बचा, तो ये है, यहाँ से अगर आप कट काट दोगे तो ये मिल जाएगा चार मिनट। कितना मिल जाएगा, चार मिनट में चोर पकड़ा जा सकता है। तो दूरी कितनी तय करी होगी, तो ठीक है ना, तो दूरी भी तो तय करी होगी ना, तो दूरी बराबर चाल गुना समय, दूरी बराबर क्या होगा अब, चाल गुना समय। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पे करता हूँ मैं सोल्व, तो चाल कितनी थी आठ, ठीक है ना, यानी क्या थी, एक मिनट ध्यान दीजिए, ये था एक हज़ार बटे आठ मिनट, है ना।
तो एक हज़ार बटे आठ मिनट, तो और ये कितना था, समय कितना लिया, चार मिनट का, ठीक है ना। अगर आपको दूरी नहीं, दूरी बराबर कितना होता है, चाल गुना समय, तो ये हुआ दो, और दो से इसे काट दोगे ये मिला पाँच सौ। एक मिनट दोस्तों, कहीं कोई शायद गलती हुई है कैलकुलेशन में, क्योंकि ये ऑप्शन में नहीं है। एक मिनट में चेक कर तो देख लिया जाए तो दोस्तों आंसर बिल्कुल ठीक है, आंसर पाँच सौ ही है, तो पाँच सौ मीटर। अब ये आप बोलोगे सर आंसर तो नहीं मिला, क्योंकि ये पकड़े जाने का मतलब सौ, सौ मीटर का उनके बीच में डिफरेंस भी था, ये भी आपको याद रखना होगा। कितने का डिफरेंस था, सौ मीटर का, तो सौ मीटर यहाँ से आपको घटाना होगा। तो घटाने का मतलब मिला क्या, अब मिलेगा आपको चार सौ, तो एग्जैक्ट आंसर है ये रहा चार सौ, ठीक है ना। एक लड़का अपने घर से अपनी साइकिल से प्रातः दस बजे बारह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल पर चलता है। उसका बड़ा भाई, अब उसका बड़ा भाई स्कूटर से एक घंटे पंद्रह मिनट बाद उसी रास्ते पर चलकर अपराह्न डेढ़ बजे उसे पकड़ लेता है। तदनुसार स्कूटर की गति कितनी है, क्या बताना है आपको, स्कूटर की गति कितनी है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ध्यान दीजिए। देखो दस बजे चलाओ, कितने, दस बजे, और पकड़ा कितने बजे वो देखो, पहले तो कॉन्सेप्ट समझना होगा आपको। दस बजे थे पूरे, स्पीड थी उसकी कितनी, बारह किलोमीटर प्रति घंटे की। उसका भाई चला एक घंटे पंद्रह मिनट, इसका मतलब ग्यारह पंद्रह पर चला उसी रास्ते में, उसने पकड़ लिया उसे डेढ़ बजे, ठीक है। तो डेढ़ बजे अगर पकड़ लिया तो देख लिया जाए तो कितनी दूरी के बाद पकड़ा, कितनी देर के बाद, साढ़े तीन घंटे के बाद। कितना, साढ़े तीन घंटे के बाद, ठीक है ना। तो यहाँ तक साढ़े तीन घंटे के बाद उसने पकड़ा, तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम तो है नहीं, ठीक है। फिर अगर यहाँ तक आपको सब कुछ समझ आया तो साढ़े तीन घंटे में इसने फिर जाहिर सी बात है, ठीक है, कितनी दूरी चली, तो ये आपको निकालना होगा। अच्छा, एक घंटे में कितना चला ये ध्यान दीजिए, चलिए निकाल देते हैं, कोई बात नहीं। दूरी बराबर क्या फॉर्मूला रहेगा, डिस्टेंस इक्वल टू, एक मिनट वहाँ की बजाय यहाँ पे करते हैं सोल्व। डिस्टेंस इक्वल टू क्या होगा आपका, speed into time. Speed बारह थी और घंटे कितने रहे आपके, साढ़े तीन, यानी सात बटे दो, तो इससे से काट दिया छः, तो फोर्टी टू किलोमीटर की डिस्टेंस थी।
कितनी थी आपकी? 42 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर की। यहाँ तक बताइए अगर कोई प्रॉब्लम है तो। जाहिर सी बात है अब उसके भाई ने यही दूरी कितने टाइम में कवर करी, इसने करी। यहाँ पे कितना डिफरेंस रहा, यहाँ पे रहा सवा दो घंटे का। कितना? सवा, सॉरी हाँ सवा दो घंटे का। तो सवा दो घंटे को क्या बोल देगा आप, दो से ही एक बटे चार। तो ठीक है, इतने टाइम में तो आपको निकालना क्या है, उसकी स्पीड, स्पीड इक्वल टू क्या है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। और टाइम कितना रहा आपका यहाँ पे, आठ एक नौ और चार चला जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना। चलिए अब आपको क्या करना होगा, कैंसिल करना होगा ये कितने से, तो इसे सारे को कैंसिल करने के बाद आपको मिल जाएगा अट्ठारह से ही दो बटा तीन। तो ये तो आंसर नहीं है, है दोस्तों ध्यान दीजिए, यहाँ पर आंसर है ये अट्ठारह, दो से डिवाइड करोगे तो ये सिक्स ही तो मिलेगा, ठीक है, अट्ठारह पॉइंट सिक्स सेवन सही है, ये आंसर रहेगा इसका। तो समझ आया ना दोस्तों आपको। चलिए फिर नेक्स्ट पर चलते हैं। छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से कार चलाकर एक ड्राइवर अपने से चालीस मीटर आगे एक बस देखता है। कितना? चालीस मीटर आगे एक बस को देखता है। बीस सेकंड के बाद बस सौ मीटर पीछे रह जाती है। इसका मतलब ध्यान से रखना क्या है, बीस सेकंड में उसने कुछ डिस्टेंस कवर करी तो क्या है बीस सेकंड में उसके द्वारा चली गई दूरी। तो डिस्टेंस अगर निकालना है आपको, डिस्टेंस निकालना है तो करना क्या होगा, स्पीड कितनी थी छत्तीस गुना पाँच बटा अट्ठारह और कितने की मल्टीप्लाई करनी होगी बीस की, तो यहाँ आते अट्ठारह दूनी छत्तीस, तो ये मिला दो सौ मीटर, ठीक है ना, दो सौ मीटर। और अगर देख लिया जाए ये दो सौ मीटर है तो कितनी डिस्टेंस उसने कवर करी, सौ मीटर का तो गैप ही था, चालीस ये था और साठ ये था, तो कितना गैप रहा सौ का, ठीक है ना। तो सौ यहाँ से घटा दीजिए तो सौ मीटर का टोटल डिफरेंस रहा। और इसे कितने टाइम में कवर करा उसने, ध्यान दीजिए बीस सेकंड में। कितने? बीस सेकंड में। तो अब यहाँ से बीस सेकंड में कवर कर दीजिए तो यहाँ से स्पीड निकल जाएगी, ठीक है ना। चलिए तो ध्यान दीजिए कि दोस्तों यहाँ पे सौ मीटर था और डिवाइड करा आपने बीस से, बीस पंजे सौ पाँच था ना, अट्ठारह बटे पाँच से और डिवाइड कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए तो अट्ठारह किलोमीटर पर आवर इसकी स्पीड थी। कितनी थी उसकी स्पीड? अट्ठारह किलोमीटर पर आवर। तो इसलिए ठीक है, ये आपका ऑप्शन रहा सेकंड, यहाँ पर देख भी रहे होंगे आप। चलिए यहाँ पे क्या है, साइकिल सवार ए सुबह साढ़े सात बजे अपनी साइकिल से आठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से यात्रा करते हैं। तीस मिनट बाद साइकिल सवार बी उसी स्थान से दस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से यात्रा करता है। ए बी से किस समय आगे निकल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ध्यान से सुनो, वो चला था कितने टाइम, वो चला था साढ़े सात बजे आठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, ठीक है ना। और अगला बंदा चला आठ बजे, ये कितनी स्पीड से चला, दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। तो इसका मतलब ये कितने के गैप पे रहा, तीस मिनट। तो तीस मिनट में इसने कितनी डिस्टेंस कवर करी होगी, चार किलोमीटर। कितनी, चार। तो ठीक है, अगर ये चार किलोमीटर डिस्टेंस कवर, तो करना ये है आपको चार किलोमीटर की तो डिस्टेंस कवर की और सेम डायरेक्शन में है तो जाहिर सी बात स्पीड क्या आ जाएगी, घट। तो इससे से काट दोगे तो कितना रहेगा, दो घंटे में वो उसे पकड़ लेगा। दो घंटे का मतलब कितना हुआ, आठ दो दस, आठ बजे हुए थे ना, कितने बजे हुए थे, आठ, आठ बजे हुए थे, ठीक है ना। तो दस बज गए तो कितना, दस बज जाएंगे, ठीक है ना। ये, ये लीजिए, तो ये रहा आपका टाइम एग्जैक्ट। तो यहाँ तक बताइए आपको अगर कोई प्रॉब्लम है तो, ठीक है ना। चलिए फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट पर। एक पुलिस कर्मी ने एक चोर को 200 मीटर दूरी पर देखा, तदुपरांत चोर ने भागना शुरू कर दिया। पुलिसकर्मी ने उसके पीछा किया तो चोर पुलिसकर्मी को दौड़ाने की गति, यानी चोर की और पुलिसकर्मी की 10 और 11 किलोमीटर प्रति घंटा। 6 मिनट बाद दोनों के बीच की दूरी कितनी रह जाएगी। तो कोई बात नहीं है, 6 मिनट के बाद आपको देखना ना, 6 मिनट के बाद कितनी डिस्टेंस रह जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। चलिए फिर शुरुआत करते हैं। तो करना कुछ इस तरीके से है, आपको ध्यान दीजिएगा बस, ठीक है ना, ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है। 6 मिनट के बाद डिस्टेंस, तो फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला बताइए। फॉर्मूला होता है 6 मिनट में, पहली तो बात यह है चोर द्वारा निकाल लो डिस्टेंस, चाहे इसके द्वारा निकाल लो, जो आपको ठीक लगे वो निकाल लीजिए। वैसे दोनों के लिए निकाल लेते हैं। देखो यहाँ पर करना यह है, यहाँ का अगर तो ध्यान दीजिए दोनों एक डायरेक्शन में दौड़ते हैं, कितना, 10 की स्पीड से, और 11 और 10, ये आपने माइनस इसलिए सेम डायरेक्शन होने की वजह से। और डिस्टेंस निकालनी, डिस्टेंस इक्वल टू दूरी बराबर चार गुना समय। तो समय कितना है, 6 मिनट, तो छः बटे आपको करना होगा 60, तो एक बटा दस रहा। यहाँ पे था किलोमीटर, ठीक है ना, किलोमीटर था 1 किलोमीटर और यहाँ पे है 10, तो इसे आप कन्वर्ट कर दो 1000 और बटे दस, तो दस का सॉरी सौ का डिफरेंस रहेगा कितना, ये रहा 100 का डिफरेंस।
तो अच्छा, दो व्यक्ति एक ही जगह से निकलकर क्रम से चार किलोमीटर प्रति घंटा और साढ़े चार किलोमीटर प्रति घंटा की दर से चलते हैं। दोनों साढ़े आठ किलोमीटर दूरी का फासला होने पर एक ही दिशा में कितने समय लेंगे? कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे आठ पॉइंट पाँच किलोमीटर की डिस्टेंस है और सेम डायरेक्शन में चले तो चाल जाएगी घट जीरो पॉइंट पाँच, तो पॉइंट से पॉइंट कैंसिल कर दीजिए, सत्रह घंटे का टाइमिंग रहेगा। कितने का? सत्रह घंटे का। यहाँ पे एक चोर ढाई बजे चलकर कार चुराकर साठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से दौड़ता है। चोर को, चोर का पता तीन बजे लगता है, तो कार का मालिक दूसरी कार से पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की दर से गति को चलाता है और वह चोर को कितने बजे पकड़ लेगा? ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसका मतलब आधे घंटे में उसने कितनी दूरी तय करी होगी? तीस, और दोनों की चाल घट जाएगी पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, यानी दो घंटे बाद चोर पकड़ा जा सकता है या पकड़ा जाएगा। तीन दो पाँच, कितना? पाँच बजे। ये लीजिए, यहीं पर पचास किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती हुई कार के आगे एक बस तीस किलोमीटर प्रति घंटा गति से चल रही है। यदि कार उस बस को पकड़ने में पंद्रह मिनट लेती है तो कितने किलोमीटर की दूरी है? तो डिस्टेंस इक्वल टू क्या होगा आपका? डिस्टेंस इक्वल टू यानी दूरी बराबर चाल गुना समय। तो चाल तो सेम डायरेक्शन है बीस किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। और यहाँ पर कितने मिनट में? पंद्रह, तो पंद्रह बटे साठ, चार और चार पंजे ये पाँच किलोमीटर, ठीक है ना। कितना रहा आपका आंसर यहाँ पर? पाँच किलोमीटर। तो यहाँ तक बताइए अगर कोई आपको प्रॉब्लम है तो ठीक है। एक जीप, ठीक है, का एक कार का पीछा कर रही है, एक जीप कार का पीछा कर रही है, जीप पाँच किलोमीटर आगे है, डिस्टेंस तो ऑलरेडी मिली है आपको पाँच किलोमीटर, और चाल घट जाएगी पंद्रह, तो यहाँ पे बचा तीन, तो घंटे में थी यानी कन्वर्ट कर दीजिए मिनट, तो बीस मिनट के बाद, ठीक है ना। आंसर क्या रहा आपका? बीस मिनट, सॉरी, तो ये रहा बीस मिनट। तो चलिए देखते हैं और क्वेश्चन यहाँ पे क्या है। एक कार एक स्थान ए से चलकर एक सौ बीस किलोमीटर की दूरी बी स्थान तक साठ किलोमीटर प्रति घंटा की एक समान चाल से तय करता है।
किंतु लौटने में बी से ए की वही दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटा एक समान दूरी से तय करता है। औसत चाल निकालिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, औसत के लिए तो आसान ही है दोस्तों। ये कितना था 60 और ये था 40, 120, यहाँ पर 2 और 3, 2 गुना 120 और बटे कितना रहा 5, ये हुआ 24, चौबीस दूनी बयालीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, ठीक है ना। ये रहा डिस्टेंस, ये लीजिए। और 2 की मल्टीप्लाई तो चलो खैर कर दी हमने औसत के लिए, तो 48 किलोमीटर पर आवर की उसकी औसत चाल होगी एवरेज। एक व्यक्ति अपनी सामान्य गति के 3/4 गति से चलकर अपने कार्यालय समय से 20 मिनट देरी से पहुंचता है। तो जैसा कहा गया वैसा करते हैं। यहाँ पे है चाल, तो चाल की अगर बात की जाए तो चाल कितनी है, 3 और 4 है। अगर समय की बात की जाए तो समय की बात कितनी है, 4 और 3, ठीक है, समय की बात 4 और 3 है। यहाँ से अपने कार्यालय सामान्य से 20 मिनट देरी से पहुँचता है। यहाँ पे कितना टाइम का डिफरेंस है, एक, एक को बोल दिया 20, ठीक है ना, एक को बोल दिया 20 मिनट, तो कितने का, 20 का मल्टीपल, यहाँ पे 20, यहाँ पे 20, तो जाहिर सी बात 20 का मतलब ये 80 मिनट और ये कितना 60 मिनट। तो क्या पूछा, तदनुसार सामान्य चाल से, सामान्य चाल से वो कितना समय लेता वो आपका 60 मिनट का, ठीक है। तो यहाँ तक ये क्वेश्चन हुआ 16 आपका, ठीक है ना। मेरे ख्याल से आपका आंसर से आप संतुष्ट होंगे। चलिए, एक व्यक्ति सामान्य गति के 3/4 से चलकर डेढ़ घंटे दे, देरी से पहुंचता है। तो इसी तरह से है, आपकी स्पीड दी गई है 3 और 4, 4 ओरिजिनल थी, भाई टाइम कितना निकल जाएगा, 4 और 3, डिफरेंस कितना रहा है यहाँ पे 1, और एक को बोल दिया <clears throat> डेढ़ घंटा 1.5, तो जाहिर सी बात 1.5 का ही मल्टीपल। और सामान्य उसने कहा यह व्यक्ति उस दूरी को तय करने में सामान्य समय कितने घंटे का होगा, तो ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो 4.5 घंटे का, कितना 4.5 घंटे का यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपका आंसर रहा। अब 4.5 घंटे का तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, ये कुछ यहाँ पर पॉइंट छूटे हुए दोस्तों, तो ठीक है। या फिर यहाँ पर इस तरीके से है, ये 1/2, यहाँ पर 2/3 था ये, तो बी ऑप्शन ठीक है आपका 4.5 घंटे, ठीक है ना।
यहाँ पे क्या कहा गया, एक आदमी अपनी मूल गति के तीन चार से चलकर, स्पीड तीन और कितनी थी चार, टाइम कितना हुआ यहाँ पे चार तीन का, बीस मिनट देरी से। यहाँ पे भी वही सिचुएशन है, बस देरी का तो कोई झंझट ही नहीं है। एक तो एक को क्या बोल दिया, एक को बोल दिया यहाँ पे बीस मिनट, तो बीस ही का मल्टीपल रहा। अब बीस का मल्टीपल रहा तो उसकी सामान्य समय, सामान्य समय तो सामान्यतः चार की स्पीड थी उसकी, भाई जो ओरिजिनल होता है उसी से ही निकलता है आपका, तो बीस के हिसाब से साठ, साठ मिनट, ठीक है ना। क्या था आंसर उसका, साठ मिनट ज़्यादा ठीक था। ये लीजिए एक और क्वेश्चन करते हैं। अपनी सामान्य गति की तुलना में छः बटे सात से चलने पर एक व्यक्ति पच्चीस मिनट देरी से पहुंचता है। ये तो सभी क्वेश्चन एज it is ही है। स्पीड है तो छः सात की स्पीड थी उसकी, उसके बाद आपने टाइम, टाइम कितना लिया, टाइम यहाँ पर सात और छः रहा। देरी से पहुंचता है एक, एक को बोल दिया उसने पच्चीस मिनट, तो पच्चीस का ही मल्टीपल, तो उस दूरी को सामान्य समय क्या रहेगा, ये रहेगा सामान्य समय आपका पच्चीस छिकी डेढ़ सौ, यानी दो घंटे तीस मिनट। कितना, दो घंटे तीस मिनट का समय रहा, तो ठीक है ना, दो घंटे तीस मिनट का समय ये, ये रहा। यहाँ पे एक व्यक्ति अपनी सामान्य गति से पिछहत्तर प्रतिशत दर पर टहलना शुरू करे, तो पिछहत्तर परसेंट है तो यानी जितनी पहले थी वही रहा ये भी। Speed and time, speed कितनी रही यहाँ पे, स्पीड रही तीन और चार, ठीक है ना। तो टाइम कितना रहा यहाँ पे, चार और तीन। देरी से पहुँचता है एक, एक को बोल दिया उसने एक पॉइंट पाँच, तो इतनी का ही मल्टीपल रहा, तो सामान्य दर से ये भी इतने का ही मल्टीपल रहा एक पॉइंट पाँच, तो साढ़े चार घंटे आंसर रहेगा, ठीक है ना। ये आंसर आपका रहा, ये रहा, ठीक है ना। ध्यान दीजिए, एक व्यक्ति कतिपय दूरी को तय करने में अपनी गति को घटाकर दो तिहाई कर देता है, परिमाण स्वरूप एक घंटा लेट हो जाता है। सामान्य गति से कितना समय में तय करेगा, स्पीड उसने कर दी अब दो तिहाई, तो टाइम भी जाहिर सी बात है तीन दो का हो जाएगा। यहाँ पे कितने घंटे, यहाँ पे है एक, एक को एक ही बोल दिया उसने, एक ही का मल्टीपल रहा, तो जाहिर सी बात सामान्य ये थी सामान्य, तो एक दो घंटे, ठीक है ना, आपका आंसर रहेगा दो घंटे का।
यहाँ पे एक रेलगाड़ी अपनी सामान्य चाल के सात बटे ग्यारह चाल से चलकर बाईस घंटे में पहुँचती है। स्पीड थी सात ग्यारह की, है ना, और टाइम कितना रहा ग्यारह सात का। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे बाईस घंटे में पहुँचती है, ठीक है ना। सात की स्पीड से चलती है तो बाईस घंटे हमारे हिसाब से इसे क्या बोलते हैं उसने, बाईस, तो दो का मल्टीपल रहा। तो रेलगाड़ी अपनी स्वयं की चाल से चलती है, यानी अगर ग्यारह की स्पीड से चलती वो तो क्या होता है यहाँ पे, है ना, ग्यारह की स्पीड से चलती तो अब सात वाली से निकालना है, तो जाहिर सी बात यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दी, कितने की, दो की, ठीक है ना, तो चौदह घंटे में। तो पूछा जाएगा कितने समय की बचत होती, कितने समय की, आठ घंटे की बचत, ठीक है ना। ये लीजिए आठ घंटे की बचत। यहाँ पे अपनी सामान्य गति के छः बटे चार गति से चलकर बारह मिनट अधिक लेगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये भी ये स्पीड थी, स्पीड कितनी छः सात, तो और टाइम कितना हुआ, टाइम हुआ यहाँ पर सात और छः का। यहाँ से कितना टाइम अधिक है, एक, और एक को बोल दिया कितना यहाँ पर बारह मिनट, तो बारह का ही मल्टीपल रहा। तो सामान्य सात थी, सात के लिए मल्टीप्लाई कर दोगे आप बारह छः बहत्तर, एक घंटा बारह मिनट, ठीक है ना। कितना रहा आपका, एक घंटा बारह मिनट का समय। तो एक और क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। अपनी सामान्य चाल के तीन बटा चाल से चलकर एक आदमी अपने कार्यालय बीस मिनट मिनट विलंब से पहुंच जाता है। सामान्य चाल से कितना, एज it is है, तो स्पीड है उसकी तीन और चार की, ठीक है ना, और टाइम कितना रहा चार और तीन। कितना डिले हुआ यहाँ पे, एक घंटा। एक को क्या बोल दिया यहाँ पे, एक को बोल दिया बीस, तो बीस का मल्टीपल, तो ये भी बीस के मल्टीपल के हिसाब से कितना, साठ मिनट। तो जाहिर सी बात है कितना टाइम लेता हूँ, साठ मिनट, यानी एक घंटा। साठ मिनट का मतलब क्या रहा, एक घंटा। ये मिनट थी ना, तो ये मिनट थी, तो यहाँ पर रहा एक वन आवर, ठीक है ना। ये आपको याद रखना था। चलिए फिर तो दोस्तों एक आप सभी के लिए आवश्यक सूचना थी। सूचना ये थी दोस्तों, आपको हमारे इसी चैनल पर करंट अफेयर्स भी पर पर डे प्रोवाइड करा दी जाती है। अगर आप करंट अफेयर्स की समस्या से परेशान हैं तो आप निश्चिंत हो जाइए दोस्तों, करंट अफेयर्स अब आप बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये रही करंट अफेयर्स, और दो भाषाओं में है। एक तो आपके फोर ए एम से स्टार्ट होगी हिंदी भाषा की जो है, ये फाइव ए एम से स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है ना।
तो बेनिफिट ये है आपका कि ये सिर्फ दोस्तों शॉर्ट वीडियो है। क्या है? Short video. Short video का मीन्स ये हुआ ओनली वन मिनट। कितना? ओनली वन मिनट आपको देना है और आपकी करंट अफेयर तैयार, ठीक है ना, ओनली वन मिनट। तो दोस्तों अगर आप चाहे तो हमें फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पर या फिर टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, ठीक है ना। तो दोस्तों कैसी रही आज की क्लास? आपके उम्मीद करता हूँ आपको क्लास पसंद आई होगी, ठीक है। आपके जो भी सुझाव या शिकायत है दोस्तों वो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताया करें आप, क्योंकि आपके सुझाव ही हमारे लिए मोटिवेशन का काम करते हैं। और जितना आप सुझाव या किसी बात में बदलाव चाहते हो इतना ही अच्छा है, और हम हमें भी पता चलता रहता है कि हमारे दर्शक हमसे हमारे साथ किस तरह से और किस हिसाब से जुड़े हुए हैं, ठीक है ना, कितने प्यार के साथ। तो ठीक है दोस्तों, इसी के साथ एक बार फिर मैं SANJEEV TOMAR आपसे फिर विदाई लेता हूं दोस्तों। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी निरंतर जारी रखिए। कब तक दोस्तों? जब तक ज्वाइनिंग लेटर हाथ में ना हो। Thanks for watching.